हारनव गोस्वामी जी रिपब्लिक मेडिया नेटवर्क के सभी साथ ही देश विदेश में रिपब्लिक टीवी के सभी दर्शक देवियों और सज्जनो अपनी बात बतारे से पहले बच्पन में एक चुटकुला हम सुनते थे वो जराब बताना चाहता हूँ एक प्रफिसर थे और उनकी बेटी नेहात्महत्या की तो एक चीट छोड़ करके गई कि मैं जिन्दगी में ठक गई हूँ मैं जीना नहीं चाहती हूँ तो मैं काकरिया तालाब में कूट करके मर जाओंगी अब सुबह देखा बेटी गर में नहीं है तो पिस्तर मैं चिठी मिली तो पिताजी को बड़ा गुसा आया बोले मैं प्रोफिसर इतने साल मैंने मेहनत की अभी भी बोले काकरिया स्पेलिंग गलत लिख के जाती है मुझे खुशी है कि अरनब बढ़िया हिंदी बोलने लगे है उन्होंने क्या बोला वो तो मैंने सुना नहीं लेकिन हिंदी ठीक है नहीं कि वो मेरवर ध्यान से सुनदा और शायद मुंबई में रहने के कारण आप हिंदी बराबर सीख लिए साथियो आप सब के बीचाना स्वाभाविक है का आनन्द होता है अगले महिने रिपब्रिक टीवी के छे साल पूरे हो रहे हैं मैं आपको बताए दूंगा आपने नेशन फर्स के अपने मिशन को डिगने नहीं दिया हर प्रकार के रोडे रुकावटों के बावजूद आप डटे रहें कभी अरनब का गलाव खराब हुआ कभी कुछ लोग अरनब के घले पड़ गए लेकिन चैनल न रुका हां न थका और नहीं थमा साथ्यों दो जाब उन्नीस में जब मैं रिपब्लिक समीट में आया था तब उस समय की थीम थी इंडिया ज मॉमेंट और इस थीम की पुष्ट भूमी में देश की जनता से मिला जनादेश था अनेकों दशकों बाद भारत की जनता ने लगातार दूसरी बार प्रचंड भूमत वाली स्थीर सरकार बडाई थी देश को ये विश्वास हो गया था कि इंडिया स मॉमेंट आ गया है आज चार वर्स बाद आपकी समीट की थीम है टाइम अफ टांस्फरमेशन यानि जिस टांस्फरमेशन का विश्वास था वो अब जमीन पे दिख रहा है साथिवाज देश में जो बडलाव आ रहा है उसकी दिशा क्या है इसको मापने का एक तरीका है अर्थ ववस्ता के विकास और विस्तार की गतिए भारत को वन ट्रिलियन डॉलर की अर्थ ववस्ता बनने में लगभग साट सान लगे सिक्स्टी यर्ज 2014 तक हम लोग किसी तरह दो ट्रिलियन डॉलर के मार्क तक पहुँच पाए थे यानि साथ दसक में टू ट्रिलियन डॉलर की अर्थ ववस्ता है लेकिन आज हमारी सरकार के नव वर्ष बात भारत आज लगभग साड़े तीन ट्रिलियन डॉलर एकोड़मी वाला देश है बीते नव वर्षों में हमने दसवे नंबर की अर्थ ववस्ता से पाँचवे नंबर तक की लंबी छलांग लगाई और ये सब सो साल के सबसे बड़े संकट के बीच हुआ है जिस दौर में दुनिया की बड़ी बड़ी अर्थ ववस्ताएं फसी हुई थी उस दौर में भारत संकट से भार भी निकला और तेज गती से आगे भी बड़ रहा है साथियों पॉलिसी मेकर्स से आपने एक बात अक्सर सुनी होगी फर्स्ट ओर्डर इंपेक्ट यहने किसी भी नीती का पहला और च्वाभाविक परणाव फर्स्ट ओर्डर इंपेक्ट ही पॉलिसी का पहला लक्ष होता है और यह कम समय में दिखने लगता है लेकिन हर पॉलिसी का सेकंड और थर्ड ओर इंपेक्ट भी होता है इनका प्रभाव गहरा होता है दुर्गामी होता है लेकिन ये सामने आने में समय लगता है इसकी comparative study करने के लिए विस्तार से समझने के लिए हमें कई दसक पीछे जाना पड़ेगा आप लोग टीवी की दुनिया वाले टू विंडो चलाते है ना पहले और अब वाली बिफॉर एंड अप्टर वाली तो मैं भी कुछ वैसा ही आज करने वाला हूँ तो पहले जारे बिफॉर की बात कर लेते हैं सात्यों आजहादी मिलने के बाद लाइसेंस राजवाली जो economy policy अपनाई गई थी उसमें सरकार ही controller बन गई competition खत्म कर दरिया गया private industry को MSM को आगे नहीं बढ़ने दिया गया इसका पहला नकारत्मक प्रभाव तो यही हुआ कि दूसरे देशों के मुकाबले हम पिछडते चले गए हम और गरीब होते गए उन नीतियों का second order impact और भी बुरा हुआ है भारत के consumption growth दुनिया के मुकाबले बहुत कम रह गई है इसकी वजह से manufacturing sector कमजोर हुआ और हमने investment के मोके घवा दिये इसका तीसरा प्रभाव यह हुआ कि भारत में innovation का माहोल ही नहीं बन सका ऐसे में न ज्यादा innovative enterprise बने और ना ही ज्यादा private jobs create हुई युवा सिर्फ और सरकारी नोकरी के भरोस से रहने लगे देश की कई प्रतिभाव ने तब काम का माहोल ना देखकर देश छोड़े तक का फैसला कर लिया इसब उनी सरकारी नीतियों का थर्ड और इंपेक्ट था उन नीतियों के इंपेक्ट ने देश के innovation हाड़ वर्क और enterprise की छमता को कुचल दिया साथियों अब जो मैं बताने जा रहा हूँ वो जानकर रीपब्लिक टीवी के दर्शकों को भी जुरूर अच्छा लगेगा 2014 के बाद हमारी सरकार ने जो भी policy बनाई गी उसमें ना केवल initial benefits का ध्यान लखा गया बलकी second और third order effect को भी profit दी गई आपको याद होगा 2019 में इसी रीपब्लिक समिट में मैंने कहा था कि PM आवास योजना के तहत हमने 5 साल में डेड़ करोड परिवारों को घर दिया है अब यह आकड़ा बढ़कर पोने चार करोड से ज़्यादा हो चुका है इन में से ज्यादा तर घर उसका मालिकाना हक हमारी माताओं बहनों के नाम पर है और आप जानते हैं आज एक एक घर लाखों की कीमत का बनता है याने करोड़ों गरीब बहने मैं आज बड़े संतों से कहता हूं लगपती दीदी बनी है शायद इससे बड़ा को रक्षा बंदर नहीं हो सकता है यह हुआ पहला इंपेक्ट इसका दूसरा परणाम यह सामने आया कि इस ही योजना से गाउं गाउं में रोजगार के लाखों अवसर त्यार हुए और आप जानते हैं कि जब किसी के पास अपना घर होता है पका घर होता है तो उसका आत्मविस्वास कितना बढ़ जाता है उसकी रिस्क टेकिंग केपिसिटी कितनी बढ़ जाती है उसके सपने आस्मान को छूने लग जाते हैं पीए मावास योजना ने देश के गरीब का आत्ली स्वास नई उन्चाई पर पहुचाया। साथियों कुछ दिन पहले ही मुद्रा योजना के आठ वर्स पूरे हुए है। ये योजना माइक्रो और स्मॉल एंटर्परनर्स को फाइनांसिल सपोर्ट देने के लिए शुरू की गई थी। मुद्रा योजना के तहट 40 करोड़ से अधिक लोन बाटे गए जिन में करीब 70 प्रतिशक महिलाएं हैं। इस योजना का पहला प्रभाव तो स्वरोजगार में बढ़ोतरी के रूप में हमारे सामने हैं। मुद्रा योजना हो, महिलाओं के जंदन एकाउंट खुलना हो, या फिर सेल्प हेल्प ग्रूप को पोत्सान। आज इन योजनाओं से देश में एक बड़ा सामाजिक बढ़ला होते हुए हम देख सकते हैं। इन योजनाओं ने आज परिवार के डिसिजन मेगिंग प्रोसेस में महिलाओं की मजबूत भूमिका स्थापित कर दी हैं। अब जादा से जादा महिलाएं जौब क्रियेटर की भूमिका में आ रही हैं। देश की अर्थ बढ़ती हुए अर्थववस्ता को मजबूती दे रही हैं। साथिओं पीम स्वामित्व योजना में भी आप फर्स सेकंड और थर्ड और इंपेक्ट अलग अलग देख सकते हैं। इसके तहट लेटेस्ट टेक्नोलोजी का उप्योग करके गरीबों को प्रोपर्टी कार दिये गए हैं। जिसके उन्हें संपत्ति की सुरक्षा का भरोसा मिला। इस योजना का एक और असर ड्रोन सेक्टर पर देखा जा सकता हैं। जिसमें मांग और विस्तार के संभावना ये लगातार बढ़ रही हैं। पी-एम स्वामित्व योजना को शुरू करने अब करीब करीब दो धाई साल हुए हैं। बहुत समय नहीं हुआ हैं। लेकिन इसका भी सोशल इंपेक्ट दिखने लगा है। संपत्ति कार मिलने पर आपसी विवाद के आशंका कम हो गई है। इससे हमारी पुलीस और न्याईक व्यवस्ता पर लगातार बढ़ रहा दबाव कम हो रहा है। इसके साथ ही गाउं में जिस प्रॉपर्टी के कागज मिल गए हैं। उन्हें अब बैंकों से मदद मिलना और भी आसान हो गया है। गाउं की इन प्रॉपर्टी की कीमत भी बढ़ गई है। साथियों, फर्स्ट ओर्डर, सेकेंड ओर्डर और थर्ड ओर इंपेक के मेरे पास इतनी केस्ट्रडी है कि आपका रंडाउन ही आउट आप ओर्डर हो जाएगा। बहुत सारा समाएं इसे में निकल जाएगा। DBT हो बिजली, पानी, टॉयलेट जैसी सुविदाएं गरीब व्यक्ति तक पहुंचाने की योजनाएं हो इन सभी ने ग्राउन लेबल पर एक क्रांती ला दिया है। इन योजनाओं ने देश के गरीब से गरीब व्यक्ति को भी सम्मान और सुरक्षा के भाव से भर दिया है। देश में गरीब को पहली बार सिकुरिटी भी मिली है, डिगिनीटी भी मिली है। जिने दसकों तक यही एहसास दिलाया गया था कि वो देश के विकास पर बोज है, वो आज देश के विकास को गती दे रहे हैं। जब सरकार यह योजनाएं शुरू कर रही थी, तो कुछ लोग हमारा मजा कुड़ाया करते थे। लेकिन आज इनी योजनाओं ने भारत के तेज विकास को गती दिये हैं, यह योजनाएं विक्सीद भारत के निर्मान का आधार बन रही हैं। साथियों, बीते नव वर्षों से गरीब, दलीत, वंचीत, पिछडा, आधिवासी, सामान्यवर्ग, मद्यमवर्ग, हर कोई अपने जीवन में स्पस्ट बदलाव अनुभव रहा है। आधेश में बहुत सिस्टेमेटिक एप्रोच के साथ काम हो रहा है। मिशन मोड पर काम हो रहा है। हमने सप्ता के मैंड सेट को भी बढ़ला है। हम सेवा का मैंड सेट लेकर आए है। हमने गरीब कल्यान को अपना माध्यम बनाया है। हमने तुष्टी करण नहीं, संतुष्टी करण को अपना आधार बनाया है। इस एप्रोच ने देश के गरीब और मद्वर के लिए एक डिफेंसिव सिल्ड सुरक्षा का कवच काम निर्मान कर दिया है। इस सुरक्षा कवच ने देश के गरीब को और गरीब होने से रोक दिया है। आप मैंसे बहुत कम लोगों को पता होगा कि आईश्मार योजना ने देश के गरीबों के असी हजार करोड रुपिये खर्च होने से बचाये हैं। जो गरीब के जेब से जाने वाला था अगर ये योजना न होती तो इतने ही पैसे गरीब को अपनी जेब से खर्च करने पड़ते हैं। सोचिए हमने कितने ही गरीबों को और गरीब होने से बचा लिया है। संकड के समय काम आने वाली ये अकेली योजना नहीं हैं। बलकि सस्ती दबाईया, मुप्त टिकाकरण, मुप्त डायलीसिस, एक्सिडेंट इंशरंस, लाइफ इंशरंस की सुविधा भी पहली बार करोडों परिवारों को मिली है। पीएम गरीब कल्यान अन्य योजना देश की एक बहुत बड़ी आबादी के लिए एक और प्रोटेक्टिव शिल्ड है। इस योजना ने करोणा के संकड काल में किसी गरीब को भूखे नहीं सोने दिया। आज सरकार चार लाक करोड रुपिये सरकार इसी अन्य योजना पर खर्च कर रही है। चाहे वो वन नेशन वन राशन कार्ड हो या फिर जेम ट्रिनिटी इस सभी प्रोटेक्टिव शिल्ड का ही हिस्सा है। आज गरीब से गरीब को भरोसा मिला है कि जो उसके हक्त का है वो उसे जरूर मिलेगा। और मैं मानता हूँ यही सच्चे अर्थ में सामाजिक न्याय है। ऐसी कितनी ही योजना है इनका बहुत बड़ा असर भारत से गरीबी को कम करने में हुआ है। आपने कुछ समय पहले आएमेप का एक रिपोर्ट आया है जो है। एक वर्किंग पेपर शायद आपने जुरूर देखा होगा। यह रिपोर्ट बताती है कि ऐसी योजनाओं के कारण महामारी के बावजुद भारत में एक्स्ट्रीम पवर्टी खत्म होने की कगारपर है। और यही तो ट्रांस्फोर्मेशन ट्रांस्फोर्मेशन और क्या होता है। साथ को आप याद होगा मैंने संसद में मंद्रेगा को कॉंग्रेज सरकार की विफलताओं के समारक के रूप में पहचान दी थी उसकी। 2014 से पहले मंद्रेगा को लेकर कितनी सिकायत रहती थी। तब सरकार ने एक स्टडी कराई थी। स्टडी में सामने आया कई जगों पर तो एक दिन के काम के बढ़ले 30 दिन तक की हाजरी दिखाई जा रही है। यानि पैसा कोई और हजम कर रहा था। इसमें किसका नुक्सान हो रहा था। गरीब का, मजदूर का। आज भी अगर आप गावों में जाएंगे और पूछेंगे कि 2014 से पहले मन्रेगा में कौन सा प्रोजेक्ट बना है। जो आज काम आ रहा है तो आपको जादा कुछ हाथ नहीं लगेगा। पहले मन्रेगा पर जो दन्रासी खर्ज भी हो भी रही थी, उसमें पर्मनेंट एसेस डेवलेप्मेंट का काम बहुती कम होता था। हमने स्थिती को भी बढ़ा, हमने मन्रेगा का बजेट बढ़ाया, ट्रांस्परेंसी भी बढ़ाई, हमने पैसा सीधे बैंक एकाउंट में भेजना शुरू किया और गाउं के लिए रिसोर्ज भी बनाई। 2014 के बाद मन्रेगा के तहट गरीबों के पक्के घर भी बने, कुए बावडियां नहरे, पशुओं के शेड ऐसे लाखों काम हुए हैं। आज अधिकतर मन्रेगा पैमेंट्स 15 दिन में ही क्लियर हो जाती है। अब करीब 90% से अधिक मन्रेगा मद्दूरों के आधार कार्ड लिंक हो चुके हैं। इससे जॉब कार्ड में फरजी वाड़ा कम हुआ है। और मैं आपको एक और आकड़ा दूँगा, मन्रेगा में फरजी वाड़ा रुकने की वज़े से 40,000 करोड रुपिये गलत हाथों में जाने से बचे हैं। अम मन्रेगा का पैसा उस गरीम मद्दूर के पाथ जा रहा है, जो मेहनत करता है, जो अपना पसीना बहाता है। गरीब के साथ हो रहे उस अन्याय को भी हमारी सरकार ने समाप्त कर दिया है, साथियों, ट्रांस्फर्मेशन की यह यात्रा, जितनी समकालीन है, उतनी ही फिचरिस्टिक भी है। हम आने वाले अनेग दसकों की तैयरी आज कर रहे हैं। अतीत में जो भी टेकनलोजी आई, वो कई-कई दसकों या सालों के बाद भारत पहुंची। पिछले नव वर्षों में भारत ने इस ट्रेंड को भी बढ़ला है। भारत ने तीन काम एक साथ शुरू किये, एक तो हमने टेकनलोजी से जुड़े सेक्टर्स को सरकार के कंट्रोल से मुक्त कर दिया। दूसरा हमने भारत की जरूरत के मुताबिक भारत में ही टेकनलोजी विक्सीत करने पर जोर दिया। तीसरा हमने फ्यूचर की टेकनलोजी के लिए रिसर्ट एड डेवलोप्मेंट पर मिशन मोड अप्रोच अपनाई। आज आप देख रहे हैं कि देश में किस तरह और कितनी तेजी से 5G का रोल आउट हुआ है। हम दुनिया में सबसे तेज गती से आगे बढ़े हैं। 5G को लेकर बारत ने जो तेजी दिखाई हैं। जिस तरह अपनी खुद की टेकनलोजी विक्सित की हैं। उसकी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है। साथियों कोरोना काल में वैक्सीर का विशय भी कोई भूल नहीं सकता। जो पुरानी सोच और अप्रोच वाले लोग थे, वो कह रहे थे कि मेडिन इडिया वैक्सिन की जरूत क्या है। दूसरे देश बना ही रहे हैं। वो एक ना एक दिन हमें भी वैक्सिन दे ही देंगे। लेकिन संकट की घड़ी में भारत ने आत्मंदिर भरता का रास्ता चुना। और परणाम हमारे सामने हैं। और साथियों आप कल्पना करो। जिस बात को लेकर कि आपको इतनी खुशी होती है। उस हालात में जब निर्णे करने की तित्याई होगी। आप अपने आपको उस जगा पे रखो। कि दुनिया कह रहे हैं कि ये वैक्सिन हमारी ले लो। लोग कह रहे हैं बिना वैक्सिन मुसीबत आ रही हैं मर जाएंगे। एडिटोरियल टीवी सब भरे पड़े हैं। वैक्सिन लाओ वैक्सिन लाओ और मोदी डट करके खड़ा है। बहुत बड़ा पॉलिटिकल कैपिटल मैंने रिस्क पे लगाया था दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ मेरे देश के लिए। वरना मैं भी खजाना है खाली करो है लियाओ एक बार लगा दो अखबार में एरोटाइजमेंट दे दो काम चल जाएगा। लेकिन हमने वो रास्ता नहीं चुना दोस्तों। हमने बहुत ही कम समय में दुनिया की इस्त्रेश्ट और फरवरी में कोवीड की शुरुवात भारत में शुरू अभी तो हुई थी और भारत ने मई महिने में वैक्सिन के लिए टास्पोर्स बना दिया था। कि इतना एडवांस में सोच करके काम किया है और यही वो भी समय था जब कुछ लोग मेड इन इंडिया वैक्सिन को नकारने में जूटे थे न जाने कैसे कैसे शब्द प्रोग किये थे पता नहीं किसका दबाव था जाने क्या स्वार था कि यह लोग विदेशी वैक्सिन के इंपोर्ड की पेरवी कर रहे थे साथियों हमारा डिजिटल इंडिया भ्यान की भी आज विश्व भर में चर्था है मैं पिछले दिनों जी ट्वेंटी समीट में बाली गया था शाहिद ही कोई देश ऐसा होगा जिसने मुझे डिजिटल इंडिया की डिटियल जाननी की कोशिश न की हो इतनी बड़ी चर्ता है डिजिटल इंडिया को भी एक समय में ड्रिल करनी की कोशिश हुई थी पहले देश को डाटा बनाम आटा की डिबेट में उल जाया गया और यह टिवी वालों को तो बजा मड़ा जात है जो शब्न जाल देते हैं डाटा चाहिए एक आटा चाहिए जंदन आधार मुबाइल की त्रिनिटी को रोकने के लिए इन्होंने संसर्थ से लेकर कौड तक क्या क्या प्रपंच नहीं किये दोजार सोला में जब मैं देश्वास्यों कहता था कि आपके बैंक को आपकी उंगली पर लाकर मैं खड़ा कर दूँगा आपकी उंगली पर आपकी बैंक होगी है तो यह लोग मेरा मजाक उड़ाते थे कुछ चद्म बुद्वी जी भी तब पूस्ते से मोधी जी बताईए गरीब आलू टमाटर डिजिटली कैसे खरिदेगा अज़े यही लोग बाद में क्या बोलते हैं अरे गरीब की नसीब में आलू टमाटर होता कहा है यह ऐसे ही लोग है जी यहां तक क्या थे गाओं में मेले लगते हैं मेलों में लोग कैसे डिजिटल पेमेंट करेंगे आज आप देखिए आपकी फिल्म सिटी में भी चाहे की दुकान से लेकर लिट्टी चोखे के ठेले तक डिजिटल पेमेंट हो रहा है या नहीं आज भारत उन देशों में है जहां डिजिटल पेमेंट सबसे जादा हो रहा है दुनिया के दुल्ना में साथियों आप लोग सोचते होंगे कि आखिर ऐसा क्यों है कि सरकार इतना काम कर रही है जमीन पर लोगों को उसका लाब भी मिल रहा है फिर भी कुछ लोग कुछ लोगों को मोदी से इतनी परेशानी क्यों है अब इसके बाद मिडिया वालों का समय शुरू होता है और आज इसकी वजह मैं भी रीपब्लिक टीवी के दर्शकों को बताना चाहता हूं इस जो नाराज की दिख रही है ना इस जो बवाल हो रहा है वो इसलिए है क्योंकि कुछ लोगों की काली कमाई के रास्ते मोदी ने हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिये अब ब्रस्टाचार के खिलाब लडाई में आदी अधूरी आइसो लेटेड एप्रोच नहीं है अब एक इंटिग्रेटेड इंस्टिजुशलाइज एप्रोच है यह हमारा कमिट्मेंट है अब आप बताएगे जिसकी काली कमाई रुकेगी वो मुझे पानी पी पी कर गाली देगा के नहीं देगा वो कलम में भी जहर भरते था है आप यह जानकर हैरान रहे जाएंगे कि जैम ट्रिनिटी उसकी वज़े से सरकारी स्कीम्स के करीब दस करोड आकड़ा कम नहीं है साथ दस करोड फरजी लाभारती बहार हो गये हैं लेकिन यह दस करोड वो थे जिनका कभी जन्म ही नहीं हुआ था लेकिन इनके नाम सरकारी पैसा भेजा जा रहा था आप सोचिए दिल्ली पंजाब हरियाना की जितनी कुल आबादी है उससे भी ज़्यादा फरजी नामों को कॉंग्रेज की सरकार पैसे बेच रही थी अगर ये फरजी दस करोड नाम हमारी सरकार सिट्रिम से नहीं हटाती तो स्थीती बहुत भयावह हो सकती थी इतना वड़ा काम ऐसे ही नहीं हुआ है दोस्तवाई इसके लिए पहले आधार को समयधानिक दरजा दिया गया पैतालीस करोड से अधिक जंदन बैंक खाते मिशन मोड पर खोले गए अभी तक 28 लाग करोड रुपिय डीबीटी से करोडों लाभारतियों तक पहुँचाए गए डायरेक मेनिफिट ट्रांसफर कोई बीचोलिया नहीं कोई कटकी कंपनी नहीं कोई काली कमाई करने वाले लोग नहीं और डीबीटी का सीधा सीधा मतलब है डीबीटी यानि कमिशन बन लीकेज बन इस एक व्यवस्ता से ही दरजनों योजनाओं कायरेकमों में ट्रांसपरेंसी आ गई साथियों सरकारी खरीद भी हमारे देश में ब्रस्टा चार का एक बड़ा जरिया हुआ करती थी लेकिन अब इसमें भी ट्रांसपर्मेशन आ चुका है सरकारी खरीद अब पूरी तरह जेम एनि गवर्मेंट इब मार्केट प्लेस पॉर्टल पर होती है टैक्स से जुड़ी व्यवस्ताओं से कितनी परिशानी थी क्या क्या परिशानी थी इसको लेकर अकबार भरे रहते थे हमने क्या तरीका निकाला हमने सिस्ट्रिम को ही फेस्टलेस कर दिया टैक्स अधिकारी और टैक्स पेर का आमना सामना ही ना हो यह व्यवस्ता की अब जो जी एस्टी जैसी व्यवस्ता बनी है उससे भी काली कमाई के रास्ते बंद हुए है जब ऐसे इमान दारी से काम होता है तो कुछ लोगों को दिक्कत होनी बहुत स्वाभाविक है और जिसको दिक्कत होगी वो कोई गली महले के लोगों को गली थोड़े देगा साथियों इसलिए ब्रस्टाचार की ये प्रतिनीदी डिस्टब है कुछ भी करके ये देश की इमानदार व्यवस्ता को फिर से द्वस्त कर देना चाहते हैं साथियों इनकी लड़ाई अगर सिर्फ एक व्यक्ति मोदी से होती तो ये बहुत पहले सफल हो जाते हैं लेकिन ये अपनी साजिसों में इसलिए सफल नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि इन्हें पता ही नहीं कि ये सामान्य भारतिय के विरुद लड़ रहे हैं उनके खिलाब फड़े हुए हैं ये प्रस्टाचारियों का कितना भी बड़ा गड़ जोड क्यों वना बना ले सारे प्रस्टाचारिये की मंच पे आ जाए सारे परिवारवादिये की जगा पे आ जाए लेकिन मोदी अपने रास्ते से लौटने वाला नहीं है ब्रस्टा चार और परिवारबात के खिला मेरी लड़ाई जारी रहेगी दोस्तों और मैं देश को इन चीजों से मुक्त कराने के लिए प्रण लेकर के निकला हुआ इंसान हूँ मुझे आपके आशिर बात चाहिए साथियों आज़ातिका यम्रित काल हम सभी के प्रयासों का है जब हर एक भारतिय की शक्ति लगेगी हर एक भारतिय का परिश्रम लगेगा तो विक्सीद भारत का सपना भी हम जल्द से जल्द पूरा कर पाएंगे मुझे विश्वाथ है कि इसी भावना को रिपब्लिक नेटवर्ग भी निरंतर ससक्त करता रहेगा और अब तो अर्नम ने बता भी दिया है वो ग्लोबल ही जा रहे हैं तो भारत के आवाज को एक नई ताकत भिलेगी मेरी उनको भी बहुत शुक्त पावना है और इमानदारी के साथ चलने वाले देश वासियों के संक्या बढ़ती ही चली जा रही है और वही भव्य भारत की गारंटी है दोस्तों मेरे देश वासि ही भव्य भारत की गारंटी है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ उसी में मेरा विश्वास है फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद